हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Tanvi ki rasoi में। तो आज हम बनाएँगे आलू के चिप्स। बहुत ही आसानी से, ना ही इसे उबालना है, ना ही इसे धूप में सुखाना है, बस इसे फटाफट से फ्राई करके खाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। अब हम आलूओं को अच्छी तरीके से छील लेंगे। तो इसी तरीके से मैं सारे आलू को छील लूँगी। इसे अच्छी तरीके से छील के हम ठंडे पानी में एक एक करके आलू को डालते जाएँगे। तो ये देखिए मैंने आलू को अच्छी तरीके से छील लिया, एक आलू को छील लिया मैंने, इस तरीके से ठंडे पानी में डाल दिया है। तो इसी तरीके से बाकी के सारे आलू हम छील लेंगे और छील के ठंडे पानी में डाल देंगे। इसी तरीके से बाकी के सारे आलूओं को छील के हमें पानी में डालते जाना है। तो आप देख सकते हो पानी में डाल दिया मैंने। इसे अच्छी तरीके से धुल लेंगे। धुल के इसमें साफ़ पानी हम डाल देंगे। ठंडा पानी डालना है, साफ़ पानी डालना है बिल्कुल। तो अब हम एक छोटी सी कटोरी में पानी ले लेंगे, तीन चार चम्मच के करीब। अब हम इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा, मतलब आधी चम्मच के करीब मैंने नमक डाल दिया है। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से और इसे रखेंगे साइड में। और यहाँ पर मैंने चिप्स काटने के लिए इस तरीके से ले लिया है चिप्स कटर। आप देख सकते हो, आप ये बड़ा वाला आता नहीं है वो भी ले सकते हो। तो इस तरीके से मैंने आलू ले लिया। आलू को मैंने अच्छी तरीके से पोंछ लिया इसके पानी को। तो इधर मैंने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो अब हम इसी में डायरेक्ट चिप्स को काटते जाएँगे इस तरीके से। तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था दोस्तों। तो तेल हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया था। तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म करना है, तभी आपको चिप्स इसमें डायरेक्ट काटना है। तो तेल मैंने पहले ही अच्छी तरीके से गर्म कर लिया था। तो फटाफट से इसमें हम चिप्स काट दे रहे हैं, आप देख सकते हो। एक बार में मैंने एक आलू के चिप्स काटे हैं, आप देख सकते हो। तो ये देखिए मैंने एक आलू के सारे चिप्स काट लिए हैं। तो अब हम इसे चलाएँगे थोड़ा सा और अब हम इसे चलाएँगे लगातार, हल्का सा इसे चलाते रहना है। और अब हम इसमें डालेंगे वो नमक वाला पानी जो हमने बनाया था ना, एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच से थोड़ा सा कम डालना है। तो इस तरीके से मैंने डाल दिया है। पानी डालने के बाद इसमें आवाज़ बहुत तेज़ से आती है, लेकिन तुरंत शांत भी हो जाता है। तो इसे हम इस तरीके से मिक्स कर देंगे, चलाते रहेंगे बराबर इसे। नमक का पानी डालने से दोस्तों सारे चिप्स में नमक अच्छी तरीके से घुल मिल जाते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इसी तरीके से लगातार हम चलाते रहेंगे इसे, ताकि सारे चिप्स हमारे एक जैसे फ्राई हो जाएं। तो आप देख सकते हो सारे चिप्स हमारे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रहे हैं दोस्तों।
इसे फ्राई करने में ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ़ दो मिनट का समय लगता है दोस्तों, ये फटाफट से फ्राई होकर तैयार हो जाते हैं। तो आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गया। तो अब हम इसे इस तरीके से निकाल लेंगे अलग प्लेट में। और अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे। सेम तरीके से इसे भी काटेंगे। इस तरीके से फटाफट से हमें चिप्स काटते जाना है। और दोस्तों जो हमने नमक वाला पानी बनाया था ना, उसे डालने से ये बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही क्रिस्पी भी होता है। तो आप देख सकते हो मैंने सारे चिप्स को एक बार में काट लिया है। एक आलू के चिप्स मैंने एक बार में काटा है, आप देख सकते हो। तो अब हम इसे थोड़ी देर फ्राई होने देंगे और अब हम इसमें डाल देंगे वो जो नमक वाला पानी हमने बनाया था ना, उसे भी डाल देना है। इस तरीके से डालेंगे। आप जब नमक वाला पानी डालेंगे तो बहुत तेज़ से आवाज़ आएगी और फिर तुरंत शांत भी हो जाएगा। तो इसी तरीके से लगातार हम इसे चलाते रहेंगे ताकि सारे चिप्स हमारे एक जैसे हों, एक जैसे फ्राई हों। तो आप देख सकते हो ये चिप्स भी हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हुआ है दोस्तों। एक बात आपको ध्यान में रखना है, इसे लगातार चलाते रहना है ताकि सारे चिप्स जो हैं एक जैसे फ्राई हों। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं चिप्स हमारे और बहुत ही क्रिस्पी हुए हैं। अभी मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखाऊँगी। इसी तरीके से हम बाकी के सारे चिप्स को काट लेंगे दोस्तों। इस तरीके से आप चिप्स फ्राई करके कभी भी खा सकते हो दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगेंगे ये चिप्स। और जो पैकेट वाला चिप्स आता नहीं है, वो चिप्स लाना आप भूल जाएँगे मार्केट से, इतना टेस्टी होता है ये। तो इसी तरीके से हम लगातार इसे फ्राई कर लेंगे सारे चिप्स को। और अब हम इसे भी कढ़ाई से बाहर निकालेंगे, ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। इस तरीके से हम इसे भी बाहर निकालेंगे कढ़ाई से। इसी तरीके से दोस्तों बाकी के सारे चिप्स हमें फ्राई कर लेना है। और हमें फ्राई करके चिप्स को अच्छी तरीके से इस तरीके से थोड़ा सा रोक के रखेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में ही रह जाए।
और अब हम इसे अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो इस तरीके से मैंने निकाल लिया है, आप देख सकते हो। ये दिखने में ही बहुत टेस्टी लग रहे हैं दोस्तों, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। आप इनकी आवाज़ सुन सकते हो, ये बहुत ही क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही कुरकुरा है। आप इसे कभी भी बना के खा सकते हो या फिर बना के आप स्टोर करके रख सकते हो। तो अभी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए बहुत ही आसानी से बनने वाला ये चिप्स है फटाफट से। तो अब हम इसमें थोड़े से चटपटे मसाले डालेंगे ताकि ये और भी टेस्टी लगे। आप इसे ऐसे भी खा सकते हो, ऐसे ही ये बहुत टेस्टी लगेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच से भी कम लाल मिर्च पाउडर। और अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच से भी कम आमचूर पाउडर, या फिर आप इसकी जगह चाट मसाला भी डाल सकते हो। और काला नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, सादा नमक, और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। इस तरीके से अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देना है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक और नई रेसिपी के।